Dagur's के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। और <clears throat> हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो वैदिक सभ्यता चल रहा है और वैदिक सभ्यता में हम अब पढ़ रहे हैं उत्तर वैदिक काल। उत्तर वैदिक काल के बारे में उनका विस्तार और उनकी राजनीतिक स्थिति अपन अभी तक देख चुके थे। अब अपना अगला टॉपिक होगा इसी में इसी में अगला पॉइंट जो है वो होगा उत्तर वैदिक कालीन सामाजिक स्थिति। पॉइंट उत्तर वैदिक कालीन समाज। तो हमने अभी तक देखा, जब ऋग्वैदिक समाज देखा था या पूर्व वैदिक कालीन जो समाज देखा था, उसमें हमने बात की थी कि चार वर्णों की व्यवस्था थी जिसका उल्लेख ऋग्वेद के दसवें मंडल में है। दसवां मंडल अंतिम मंडल, इसका मतलब अंत में वो व्यवस्था आई और वो व्यवस्था इस काल में यानी उत्तर वैदिक काल में अपने परिपूर्ण या पुष्ट हुई। बात समझ रहे हैं? वर्ण व्यवस्था उसी प्रकार से है, उसी प्रकार से चार वर्ण भी हैं। तो चार वर्ण कौन कौन से? वही ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। यहां पर इनका स्पष्ट उल्लेख मिलता है। और दूसरा, इनके अल जो कार्य हैं उन कार्यों की स्पष्टता भी बताई गई है, इनके कुछ कर्तव्य भी बताए गए हैं। जैसे ब्राह्मण के बारे में छह कर्तव्य बताए गए। कौन कौन से? अध्ययन, अध्यापन, मतलब पढ़ना पढ़ाना, यजन यानी यज्ञ करवाना, याजन यज्ञ कर, यज्ञ करना और यज्ञ करवाना, दान देना और दान लेना, ये छह कर्तव्य बताए गए किनके? ब्राह्मणों के। ठीक है मित्रों, अब इनमें से एक कर्तव्य इंपॉर्टेंट दान लेना, इस पर इनका अधिकार माना गया कि दान लेने का जो अधिकार है वो ब्राह्मण वर्ग के पास में है, यानी दान लेने का जो कार्य करेगा वो ब्राह्मण वर्ग ही करेगा। क्लियर? ये इनका विशेषाधिकार माना गया ब्राह्मणों का। दूसरा, क्षत्रिय के जो कर्म बताए गए, जो कर्तव्य बताए गए, वीरोचित कर्म, जिसके अंदर रक्षा और राजनीति दोनों कार्य आ गए थे। इसके अतिरिक्त अध्ययन, याजन यानी यज्ञ करवाना और दान देना, ये इनके कर्तव्य माने गए। वीरोचित कर्म करना, रक्षा करना, पूरे के पूरे सभी बाकी तीनों वर्णों की, खुद के वर्ण की भी, मतलब सभी की रक्षा करना, राजनीति करना, अध्ययन करना, यज्ञ संपादन करवाना जिसमें ब्राह्मण पुरोहित होता था, और दान देना, दान किनको देना? ब्राह्मणों को दान देना, ये इनके कर्तव्य बताए गए। इसके बाद आए वैश्य। वैश्यों के जो कर्तव्य हैं, वैश्यों के जो कार्य हैं, वो पहले हम बात कर चुके हैं, कृषि, पशुपालन, व्यापार, ये तो थे ही थे। इनके अतिरिक्त ये कार्य, ये किनके कार्य हो गए? वैश्यों के कर्तव्य। और शूद्रों के वही कार्य बताए गए, सेवा, यानी उपरोक्त तीनों वर्णों की सेवा करना इनका कार्य माना गया। तो ये कुछ कर्तव्य बताए गए हैं जिनका उल्लेख उत्तर वैदिक कालीन साहित्य में स्पष्ट तौर पर हुआ है। ठीक है मित्रों, आगे बात करते हैं। इस वर्ण व्यवस्था में कुछ और भी परिवर्तन हुए। जैसे पहले वर्ण व्यवस्था में चारों वर्णों वर्ण समान माने गए थे, कोई भी वर्ण किसी भी वर्ण का कार्य कर सकता था। लेकिन अब ब्राह्मणों की सर्वोच्चता हो गई, यानी ब्राह्मण सर्वोच्च हो गए। अब ब्राह्मण जैसे ही सर्वोच्च हुए, शूद्रों की स्थिति क्या हो गई? दयनीय हो गई। शूद्रों की स्थिति बहुत ज्यादा खराब हो गई। कौन से काल में? उत्तर वैदिक काल में। और जो वर्ण व्यवस्था थी, जो चार प्रकार के वर्णों की व्यवस्था हम देखते आ रहे थे, हमने पढ़ा कि ऋग्वैदिक काल में ये वर्ण व्यवस्था कर्म पर आधारित थी, लेकिन अब उत्तर वैदिक काल में ये वर्ण व्यवस्था जन्म आधारित हो गई। यानी अब ब्राह्मण का पुत्र ही ब्राह्मण, क्षत्रिय का पुत्र क्षत्रिय, वैश्य का पुत्र वैश्य और शूद्र का पुत्र शूद्र ही रहने लगा। ये कुछ परिवर्तन हुए ऋग्वैदिक कालीन सामाजिक स्थिति से उत्तर वैदिक कालीन सामाजिक स्थिति में। शायद समझ में बैठ गई होगी बात। मैंने कहा कर्तव्य बताए गए चारों वर्णों के, जैसे ब्राह्मण के कर्तव्य ये बताए, ये क्षत्रिय के कर्तव्य हो गए, ये वैश्य के कर्तव्य हो गए और ये शूद्र के कर्तव्य हो गए। फिर हमने बात की कि ब्राह्मणों की सर्वोच्चता सिद्ध कर दी गई, शूद्रों की स्थिति दयनीय हो गई, नाजुक हो गई, उनकी स्थिति में गिरावट आ गई। और वर्ण व्यवस्था जो ऋग्वैदिक काल में कर्म पर आधारित थी, अब वो वर्ण व्यवस्था जन्म आधारित हो गई। क्लियर है यहां तक की कहानी? अगला, इसी सामाजिक विशेषताओं में या सामाजिक व्यवस्था में हम अब एक पॉइंट और पढ़ेंगे, उपनयन। उपनयन को शिक्षा से जोड़कर देखा जाता था, यानी शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार। पहले चारों वर्णों को शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार था, उनके साथ में महिलाओं को भी शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार था। लेकिन उत्तर वैदिक काल में, जैसे ही उत्तर वैदिक काल आया, अब इसमें शूद्रों और महिलाओं, ध्यान रखना, शूद्रों प्लस महिलाओं, इनके उपनयन पर क्या लगा दी गई? रोक लगा दी गई। यानी अब केवल उपनयन जो है वो ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य वर्णों का ही किया जाने लगा। क्लियर? दूसरी बात, उपनयन को दूसरे जन्म से जोड़कर देखा जाता था। उपनयन को दूसरे जन्म से जोड़कर देखा जाता था, यानी जब शिक्षा प्राप्त करता था व्यक्ति, शिक्षा प्राप्त करने जाता था, जब उसका उपनयन संस्कार होता था तो ये माना जाता था कि अब इसका दूसरा जन्म हो गया। और इसी वजह से दूसरे जन्म का प्रतीक होने के कारण उपनयन को कहा जाता था द्विज। और ये तीनों वर्ण द्विज वर्ण कहलाते हैं, इनमें शूद्र वर्ण नहीं है। ये प्रश्न बहुत बार बन चुका है, निम्न में से कौन सा द्विज वर्ण नहीं है? तो शूद्र वर्ण द्विज वर्णों में शामिल नहीं होता है। ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य ये ही द्विज वर्णों में शामिल होते हैं। क्लियर है मित्रों? आगे बात करते हैं अब इसी में। अब देखिए, धीरे धीरे जब वर्ण व्यवस्था कठोर होती गई तो वर्ण व्यवस्था के कठोर होने के साथ साथ कुछ और चीजें भी आई। जैसे मान जो कर्म था, यानी जो कार्य करते थे लोग, पहले तो कोई भी व्यक्ति कोई भी कार्य कर लेता था, लेकिन अब लोगों को आजीविका के लिए कामों में समस्या होने लगी। जैसे जैसे समस्या होने लगी तो एक नया कॉन्सेप्ट आया हमारे सामने, और वो कॉन्सेप्ट कहलाता है आपद धर्म। क्या कहलाता है? आपद धर्म। समझिए इसको क्या था कि आजीविका के लिए अन्य वर्ण के व्यवसाय अपनाना, अन्य वर्ण के व्यवसाय अपनाना क्या कहलाएगा? आपद धर्म कहलाएगा। जैसे ब्राह्मण का कार्य क्या था? यज्ञ करवाना, यज्ञ करना, अध्ययन करवाना, अध्यापन, अध्ययन करना, अध्यापन करवाना। लेकिन यदि उसकी आजीविका इन कार्यों से चल नहीं पा रही है तो वो दूसरे धर्म के कार्य अपना सकता था। जैसे ब्राह्मण जो है वो क्षत्रिय के कार्य कर सकता था, और यदि क्षत्रिय की आप आजीविका नहीं चल रही है तो क्षत्रिय वैश्य के कार्य कर सकता था, वैश्य जो है वो शूद्र के कार्य कर सकता था। अब बच गया शूद्र वर्ण, तो फिर शूद्र किसके काम करे? तो शूद्र जो है वो वैश्य के काम कर सकता था।
यही सिस्टम क्या कहलाने लगा? आपद धर्म कहलाता है। और प्रश्न भी पूछा जा चुका है कि एक वर्ण अब आजीविका न चला पाने के बाद में जब जब दूसरे वर्ण के कार्यों को करता था या दूसरे वर्ण के आजीविका के साधनों को अपनाता था, तो उस सिस्टम को क्या कहते थे, उस धर्म को क्या कहते थे, उस प्रोसेस को क्या कहते थे? तो वो प्रोसेस कहलाती है आपद धर्म। क्या कहलाती है? आपद धर्म। क्लियर है मित्रों? आगे बात करते हैं। सामाजिक सामाजिक जीवन में या सामाजिक जो स्थिति थी उसमें बहुत ज़्यादा परिवर्तन हुए थे। उन्हीं परिवर्तनों को देखते हुए हम चल रहे हैं। नेक्स्ट, अब अपन बात करते हैं आश्रम व्यवस्था की, कि इस समय एक और व्यवस्था आई जिसका स्पष्ट उल्लेख मिलता है, आश्रम व्यवस्था। देखिए, आश्रम कितने? चार। ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास। और संन्यास, इन चार आश्रमों का उल्लेख मिलता है। कहा गया कि उस समय व्यक्ति सौ वर्ष की आयु जीता था, तो 25-25 के चार आश्रम बनाए गए। ब्रह्मचर्य आश्रम, बालक या युवक, युवा अवस्था तक, युवा ही रहेगा इसमें। बालक इसमें क्या करता था? बिल्कुल शिक्षा प्राप्त करता था, अपने माता-पिता के आदेशों का पालन करता था, अपने गुरुओं के आदेशों का पालन करता था और अंत में अपने शिक्षा प्राप्त करने के बाद में अपने घर आ जाता था। पूरी की पूरी तरह से प्योर बच्चा। अगला गृहस्थ, विवाह कर लेता था, संतानोत्पत्ति करता था और अपने अन्य प्रकार के जो उसके ऊपर ऋण, जैसे ऋषि ऋण, देव ऋण, पितृ ऋण, इनको उतारने के लिए कार्य करता था पचास साल की उम्र तक। वानप्रस्थ पूरी जिम्मेदारियां अपने पुत्रों के विवाह वगैरह करके और स्वयं जंगल में प्रस्थान कर जाता था, बाहर रहने लग जाता था। यह पूरी की पूरी जो जिम्मेदारियां हैं वो अपनी पूरा अगली पीढ़ी को सौंप देता था और इसके अंदर पूरी तरह से संन्यास ले लेता था, जी संसार से उसका कोई लेना देना नहीं होता था और अपने अगले जन्म, पुनर्जन्म या मोक्ष प्राप्ति के लिए कार्य करने लग जाता था। अब ये तो बिल्कुल सीधी सी बात है जो बार बार अपन सब जानते हैं। प्रश्न क्या बन सकता है कि ये प्रारंभ कब हुई? तो इसका प्रारंभ माना जाता है, एक विद्वान हुए जिनका नाम बोधायन, इन्होंने कहा, ये ऋषि, कि बोधायन ऋषि के अनुसार कि आश्रम व्यवस्था प्रहलाद के पुत्र कपिल से प्रारंभ मानी जाती है। किसके अनुसार? बोधायन के अनुसार। किससे प्रारंभ? कपिल से प्रारंभ। और कपिल कौन है? प्रहलाद का पुत्र। क्लियर है? अब ये जो चार वर्ण, चार जो आश्रम बताए गए हैं, इनमें से सबसे बेस्ट आश्रम माना गया, सबसे श्रेष्ठ आश्रम माना गया है किसको? गृहस्थ आश्रम को। गृहस्थ आश्रम को सर्वश्रेष्ठ आश्रम कहा गया। सर्वश्रेष्ठ आश्रम कौन सा? गृहस्थ आश्रम। अब प्रश्न बन जाए कि किसमें कहा गया, तो दो ग्रंथ आएंगे, एक तो मनु स्मृति और दूसरा आएगा महाभारत। इन दोनों में, मनुस्मृति में भी और महाभारत में भी, इन चारों आश्रमों में श्रेष्ठ आश्रम, सर्वश्रेष्ठ आश्रम जो कहा गया है वो गृहस्थ आश्रम या गृहस्थ आश्रम को कहा गया है। इन दोनों ग्रंथों में जो आलोचना की गई है वो किसकी की गई है? संन्यास की। अब उनका अपना व्यू था कि वो संन्यास आश्रम को सही नहीं मानते थे। क्लियर है? नेक्स्ट आगे की बात करते हैं। अब बात करते हैं अपन पुरुषार्थ पर। अब बात करेंगे अपन पुरुषार्थ पर।
सीधा सा कंसेप्ट है, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। पुरुषार्थ का अर्थ क्या हुआ? यानी व्यक्ति के जीवन के उद्देश्य क्या क्या है। एक तो धर्म का पालन करना, एक आजीविका कमाना, एक काम आप समझते हैं, और मोक्ष प्राप्त करना। ये चार उद्देश्य बताए गए और इन चारों उद्देश्यों को कहा जाता है पुरुषार्थ। क्या कहा गया है? पुरुषार्थ। अब इनमें से धर्म, अर्थ और काम, इन तीनों को श्रेष्ठ बताया गया है, इसलिए इनको त्रिवर्ग कहा गया। क्या कहा गया? त्रिवर्ग। प्रश्न क्या बन चुका है कि निम्न में से कौन सा पुरुषार्थ त्रिवर्ग में शामिल नहीं है? कौन सा पुरुषार्थ त्रिवर्ग में शामिल नहीं है? तो कौन सा शामिल नहीं है? मोक्ष शामिल नहीं है। बाकी धर्म, अर्थ और काम तीनों के तीनों त्रिवर्ग में शामिल हैं। क्लियर है? अब प्रश्न थोड़ा सा और बढ़ जाए आपके लेवल कि ये त्रिवर्ग किस ग्रंथ में बताए गए हैं, तो त्रिवर्गों का उल्लेख मिलेगा मनुस्मृति में। कहां पर? मनुस्मृति में। क्लियर है? पुरुषार्थ कितने? चार, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, यानी जीवन के उद्देश्य, जीवन के उद्देश्य, और जीवन के उद्देश्य धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष हैं, और ये चार हैं जिनमें से प्रारंभिक तीन को त्रिवर्ग कहा गया। और कौन से ग्रंथ में कहा गया है त्रिवर्ग? मनुस्मृति में, मनुस्मृति में। क्लियर है? नेक्स्ट आगे बात करते हैं अपन। चलो मैं और थोड़ा सा डिटेल में चला जाता हूं, अभी आपको संस्कार और बता देता हूं। संस्कार के बारे में भी बात कर लेते हैं। अच्छा, संस्कार कितने होते हैं? सोलह। मुख्य रूप से संस्कार कितने माने गए? सोलह। अच्छा, संस्कार का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? संस्कार का शाब्दिक अर्थ क्या हुआ? तो संस्कार का शाब्दिक अर्थ हुआ शुद्धि या परिष्करण। बात एक ही है, शुद्ध करना, परिष्कृत करना, किसका अर्थ हुआ? संस्कार का। और संस्कार सामान्यतया कितने माने गए? सोलह। सामान्यतः कि इनकी संख्या कितनी मानी गई है? सोलह। अब दो विद्वान हुए, एक विद्वान ऋषि जिनका नाम गौतम, एक विद्वान ऋषि जिनका नाम है बैरवानस। इन्होंने अपने हिसाब से संस्कारों की संख्या अलग-अलग बताई है। आपसे सीधा प्रश्न करें संस्कार कितने होते हैं, आपको आंसर करना है सोलह। लेकिन प्रश्न करें ऋषि गौतम के अनुसार संस्कारों की संख्या कितनी है, तो उन्होंने बताई चालीस। अगर आपसे प्रश्न करें वैरवानस के अनुसार संस्कारों की संख्या कितनी है, तो अठारह। दोनों को बिल्कुल दिमाग में फिट करना। प्रश्न में नाम दे के पूछता है तब आपको आंसर इनके अनुसार करना है, और सीधा पूछता है तो आपको आंसर करना है किस हिसाब से कि सोलह होते हैं। अब कौन-कौन से होते हैं इनके बारे में अपन बात कर लेते हैं। जैसे पहला, अच्छा ये जो संस्कार हैं ये व्यक्ति के जन्म से पूर्व से लेकर, व्यक्ति के जन्म से पूर्व से लेकर उसकी मृत्यु तक माने गए हैं। यानी जब उसका जन्म भी नहीं होता है उससे पहले से ही संस्कार प्रारंभ हो जाते हैं। जिस दिन निषेचन होता है, जिस दिन वो गर्भ में आता है, उस दिन से लेकर के और उसकी मृत्यु तक के सोलह संस्कार बताए गए हैं। तो सोलह संस्कारों की बात करते हैं। पहला संस्कार गर्भाधान, यानी जब संतानोत्पत्ति के लिए पिता और माता के द्वारा या पति और पत्नी के द्वारा संतान प्राप्ति के लिए संभोग किया जाता है और उसके बाद में गर्भ धारण हो जाता है, तो पहला संस्कार उसे ही मान लिया गया। पहला संस्कार उसे ही माना गया और वो संस्कार कहलाया गर्भाधान संस्कार। कौन सा संस्कार? गर्भाधान संस्कार। और दूसरा संस्कार माना गया सीमांतोनयन। दूसरा संस्कार कौन सा? सीमांतोनयन। दूसरा संस्कार सीमांतोनयन संस्कार। इसके बारे में बात करेंगे, ये क्या होता है। यानी जब महिला गर्भवती हो गई और उस समय देखो अथर्ववेद में जादू टोना टोटका और अनिष्टकारी शक्तियों का उल्लेख मिलता है। अभी हम जब धार्मिक स्थिति पढ़ेंगे वहां पर बात करेंगे। तो उन अनिष्टकारी दुष्ट शक्तियों से गर्भवती माता को, गर्भवती महिला को बचाने के लिए जो संस्कार किया जाता था, जो संस्कार संपादित किया जाता था, वो संस्कार कहलाएगा सीमांतोनयन। यानी दुष्ट या अनिष्टकारी शक्तियों से गर्भवती महिला को बचाने के लिए। कौन सा संस्कार हो गया? सीमांतोन्नयन। पहला समझ गए गर्भाधान, दूसरा सीमांतोन्नयन, तीसरा पुष्वन। देखिए हम पढ़ रहे हैं, हम बात कर चुके हैं कि वैदिक कालीन जो समाज है वो पूर्णतया पितृसत्तात्मक है और पितृसत्तात्मक समाज में पुत्ता, पुत्र प्राप्ति के लिए ज़्यादा लालायित रहते थे लोग, क्योंकि पुत्र से ही वंश आगे बढ़ता था। इसलिए पुत्र प्राप्ति के लिए जो संस्कार किया जाता था उस संस्कार को कहते हैं पुंसवन। तो संस्कार कौन सा हो गया? पुंसवन। किसके लिए? पुत्र प्राप्ति के लिए। तीसरा संस्कार, यानी ये तीनों संस्कार तो देख सकते हैं आप, अभी तक जो चल रहे हैं वो जन्म से पहले के हैं, व्यक्ति का जन्म नहीं हुआ है और ये संस्कार पहले ही हो गए हैं। अब आएगा चौथा संस्कार। चौथा संस्कार हुआ अपना जन्म के बाद का, जिसको कहते हैं जात कर्म। जात कर्म पहले देखो जो सीमांतोन्नयन हुआ था उसमें अनिष्टकारी या दुष्ट शक्तियों से गर्भवती महिलाओं को बचाने के लिए, गर्भवती महिला को बचाने के लिए किया गया था। और ये जो संस्कार है ये नव जो शिशु, शिशु कहें जिसको, नया जो बच्चा है उस बच्चे को उन अनिष्टकारी शक्तियों से बचाने के लिए किया जाता था। संस्कार कौन सा? जात कर्म, यानी सेम दुष्ट व अनिष्टकारी शक्तियों से शिशु को बचाने के लिए। कौन सा संस्कार हो गया? जातकर्म। बात समझ में आई? पहला गर्भाधान, सीमांतोन्नयन, पुष्पन और जातकर्म। दुष्ट व अनिष्टकारी शक्तियों से शिशु यानी जो नया बच्चा, जो अभी बच्चा पैदा हुआ है उस बच्चे को बचाने के लिए जो संस्कार किया जाता था वो संस्कार कहलाएगा जात कर्म संस्कार। क्लियर? अब आगे चलते हैं।
चार हो गए। पांचवा, नामकरण संस्कार कौन सा? <coughs> नामकरण, सॉरी, नामकरण संस्कार। देखिए, बच्चे के जन्म के तीसरे, पांचवें, सातवें, नौवें दिन अपने पुरोहित को बुला करके और ग्रह नक्षत्रों के हिसाब से उसका नाम निकलवाना, ये संस्कार क्या कहलाएगा? नामकरण संस्कार। क्लियर है? पांचवा। छठा संस्कार, देखो नाम निकल गया, नाम निकलने के बाद में अब निष्क्रमण होगा। निष्क्रमण यानी बालक को पहली बार घर से बाहर निकालना, बालक को पहली बार घर से बाहर निकालना। कुआं पूजन के समय भी कई जगहों पर निकाला जाता है, दसवां पूजन बोलते हैं जिसको, सामान्यतः दसवें दिन या उचित मुहूर्त देख करके ये कार्य किया जाता था, ये संस्कार किया जाता था। नेक्स्ट अगला संस्कार है अपना अन्नप्राशन। हाँ, निष्क्रमण के बाद अन्नप्राशन। अन्नप्राशन, अन्नप्राशन, बालक को पहली बार अन्न खिलाना, और सामान्यतः छह माह की अवस्था में, उम्र कितनी हो जाती थी सामान्यतः उसकी? छह माह की उम्र में। और ये अन्न खिलाने का जो कार्य करता था वो सामान्यतः पिता या घर का जो वृद्ध व्यक्ति होता था उसके हाथों करवाया जाता था। क्लियर है? पहली बार अन्न खिलाना सामान्यतः छह माह की उम्र में पिता या वृद्ध व्यक्ति के द्वारा ये कार्य करवाया जाता था। आठवां जो अपना संस्कार है वो संस्कार है कर्ण छेदन। समझ गए होंगे, उचित मुहूर्त देख करके बालक के कान छेदना। नौवां संस्कार है चूड़ाकरण, जात जड़ूलिया जिनको बोले।
बच्चे के जात जुड़ूले उतरवाना, बच्चे के पहली बार बाल देवताओं को चढ़ाना, और वो जो सारा सिस्टम होता है वो संस्कार कहलाएगा चूड़ाकरण। इसको अपन अपनी भाषा में या ऐसे कहें तो ये भी कह सकते हैं मुंडन, बच्चे का मुंडन करवाना। क्लियर है? तो ये नौ संस्कार थे। अब आगे बात करते हैं अपन नेक्स्ट, दसवां संस्कार। और दसवां संस्कार हो गया उपनयन, सॉरी विद्यारंभ। उपनयन तो ग्यारहवां होगा, विद्यारंभ। दसवां विद्यारंभ संस्कार। विद्यारंभ संस्कार यानी बच्चे की पढ़ाई शुरू करवाना, जो उसको प्रारंभिक वर्णमाला का ज्ञान देना, उसको ओम का उच्चारण करना सिखाना, ये विद्यारंभ संस्कार होता था। और ये संस्कार यानी ये विद्या घर पर ही शुरू करवाई जाती थी। क्लियर? और संभवतः सबसे ज़्यादा इसमें योगदान माता का होता है। सबसे पहले बच्चे को छोटे-छोटे शब्द बोलना सिखाना, बच्चे को ओम का उच्चारण करना सिखाना, बच्चे को वर्णमाला का ज्ञान देना, ये कार्य घर पर करवाया जाता था। और इस संस्कार को विद्यारंभ संस्कार कहते थे। सामान्यतः <coughs> तीन या चार वर्ष की उम्र में किया जाता था, लेकिन आजकल समय चेंज हो गया। आजकल तो प्रारंभिक जो काम होता है, प्रारंभिक शिक्षा होती है, वो भी प्ले स्कूल्स में होने लग गई। तो समय बदल रहा है, लेकिन ये संस्कार आप समझ चुके होंगे। अगला इंपॉर्टेंट संस्कार ग्यारहवां, उपनयन संस्कार। उपनयन संस्कार, और ये संस्कार संस्कार का संबंध है शिक्षा से, यानी बालक शिक्षा प्राप्त करने के लिए घर से बाहर जाता था। अच्छा, घर से बाहर कहाँ जाएगा? ऋषि के आश्रम। क्लियर? स्टार्टिंग में ऋषि के आश्रम या फिर अपन इनको पाठशाला भी कह सकते हैं, वहां पर चला जाता है। अब यहां पर प्रश्न बनता है इंपॉर्टेंट उपनयन संस्कार से, क्योंकि एक चीज समझिए, अलग अलग जैसे अपन उत्तर वैदिक काल पढ़ते हैं, वहां पर शूद्रों के उपनयन संस्कार पर तो रोक लगा दी गई, शूद्रों का उपनयन संस्कार तो हो ही नहीं रहा है, तो फिर तीन वर्णों का होगा, तो उन तीन वर्णों के बालकों की उम्र भी निर्धारित थी। अब पहले उपनयन का अर्थ समझो। उपनयन का अर्थ होता है बच्चा निकट ले जाना, ये अर्थ भी पूछ सकता है। उपनयन का अर्थ क्या हुआ? निकट ले जाना। और बच्चों निकट कहाँ ले जाना? तो गुरु के निकट ले जाना। एक बात। दूसरी बात, इसी संस्कार को यज्ञोपवीत भी कहा गया, क्योंकि इसी संस्कार के समय एक यज्ञोपवीत धारण करवाया जाता था। अब उपनयन संस्कार जो है वो होगा किन किन का, कौन कौन से वर्णों का? तो एक तो होगा ब्राह्मण का, ब्राह्मण का जो बालक होगा उसका, दूसरा क्षत्रिय बालक का। मैं दूसरे पेज पे समझाता हूँ, चलो यहीं पे, हम्म, यहाँ एक तो ब्राह्मण बालक का, एक क्षत्रिय बालक का और वैश्य बालक का। इन तीनों का उपनयन संस्कार किया जाता था। इन तीनों को यज्ञोपवीत धारण करवाया जाता था और इनकी उम्र निर्धारित की गई थी। जैसे यदि ब्राह्मण बालक है तो उसकी उम्र निर्धारित की गई आठ वर्ष कि आठ वर्ष की उम्र जैसे ही हो उसको गुरु के आश्रम में चला जाना चाहिए, गुरु के पास चला जाना चाहिए शिक्षा प्राप्त करने के लिए। क्षत्रिय बालक की जो उम्र निर्धारित की गई थी वो दस वर्ष की गई थी और वैश्य बालक की उम्र निर्धारित की गई थी बारह वर्ष। इनका उल्लेख मिलता है कि ब्राह्मण आठ वर्ष, क्षत्रिय दस वर्ष और वैश्य बालक बारह वर्ष का जब होता था तो उसको शिक्षा प्राप्त करने के लिए भेज दिया जाता था या चला जाना चाहिए, ये कहा गया है। अब जब यज्ञोपवीत धारण किया करवाया जाता था तो वो यज्ञोपवीत भी अलग-अलग प्रकार से बनता था। जैसे ब्राह्मण के पुत्र को यदि यज्ञोपवीत धारण करवाया जाता था वो यज्ञोपवीत सूत का बना होता था। किसका बना होता था? सूत का। क्षत्रिय के बालक को जो यज्ञोपवीत धारण करवाया जाता था वो जूट का बना होता था और वैश्य के बालक को जो यज्ञोपवीत धारण करवाया जाता था वो ऊन का बना होता था। ऐस, इस प्रकार के प्रश्न मित्रों आरएएस ग्रेड फर्स्ट और संभवतः ग्रेड सेकंड तक भी पूछ लिए जाते हैं। हालांकि REET वगैरह में नहीं पूछे जाते, लेकिन फिर भी आपको ध्यान रखना है क्योंकि कोई, कोई भी चीज़ पढ़ो उसको फ्रॉम पिंथ टू पैरामाउंट पढ़ डालो, एक बार में ही पढ़ डालो, जिससे उसका झंझट खत्म हो जाए। मैं बात कर रहा हूँ सबसे इंपॉर्टेंट संस्कार, सबसे ज़्यादा प्रश्न जिस संस्कार से बनते हैं वो संस्कार उपनयन संस्कार। किससे संबंध है इसका? शिक्षा से। इसको क्या कहते हैं? यज्ञोपवीत संस्कार भी। इसका शाब्दिक अर्थ क्या हुआ? निकट ले जाना। निकट किसके? गुरु के निकट ले जाना, घर से बाहर। क्लियर? ऋषि के आश्रम या पाठशाला में। अब अलग अलग उम्र में अलग अलग समय में इनका, इनको यज्ञोपवीत धारण करवाया जाता था बालकों को। जैसे ब्राह्मण आठ वर्ष का हुआ सूत का, क्षत्रिय दस वर्ष का हुआ जूट का, और वैश्य का बालक बारह वर्ष का हुआ तो उसको ऊन का यज्ञोपवीत धारण करवा के गुरु के आश्रम में छोड़ दिया जाता था। तो ये ग्यारहवां संस्कार है, वो सबसे इंपॉर्टेंट संस्कार माना गया है। आगे बात करते हैं। अब बच्चा चला गया गुरु के आश्रम में, और गुरु के आश्रम में क्या प्राप्त करेगा? शिक्षा। किसका आरंभ कर रहा है? शिक्षा का। और उस समय शिक्षा दी जाती थी वेदों के माध्यम से, वेद ही सिखाए जाते थे। वेद, हालांकि वेद ज्ञान का भंडार है, वेद, वेदों में हर चीज, हर प्रकार की बात का सार मिलता है, हर प्रकार का ज्ञान का सार मिलता है। तो बारहवां संस्कार कहलाएगा वेदारंभ संस्कार, यानी वेदों का अध्ययन प्रारंभ करने वाला संस्कार क्या कहलाएगा? वेदारंभ। तेरहवां संस्कार जो है वो हो गया, अब शिक्षा प्राप्त कर ली, शिक्षा प्राप्त करने के बाद में वो जब शिक्षा प्राप्त कर रहा है तो वो अपने पहली बार बच्चा जब तरुण अवस्था में पहुंच जाता है तो पहली बार जब दाढ़ी बनती है, जब वो अपनी दाढ़ी कटवाता है, जब उसकी पहली बार के जो मुलायम बाल काटे जाते हैं, उसका भी एक संस्कार है और उस संस्कार को कहा गया केशांत संस्कार। क्या कहलाया? केशांत संस्कार। पहली बार दाढ़ी कटवाना, कटवाने से इसका संबंध था, पहली बार दाढ़ी कटवाने से। और संस्कार कौन सा कहलाया? केशांत, यानी केशों का अंत करवाना। अगला संस्कार है, अब यहां से वो आएगा शिक्षा प्राप्त करने के बाद में घर, तो उस घर आने को कहते हैं समावर्तन। अच्छा, इनका क्रम भी याद रखना बच्चों, एक एक संस्कार का क्रम बिल्कुल ध्यान रखना, कोई ऊपर नीचे होते ही मामला गोल हो जाएगा, इसलिए सबको बिल्कुल सिस्टम से याद रखना, पहला कौन सा, दूसरा कौन सा, तीसरा कौन सा, चौथा कौन सा। समावर्तन, शिक्षा प्राप्त करने के बाद, शिक्षा या ज्ञान प्राप्त करने के बाद पहली बार घर आना, संस्कार हो गया कौन सा? चौदहवां। यानी शिक्षा प्राप्त करने के बाद में बच्चा आ गया कहाँ पर? घर पे आ गया। और अब घर आने के बाद में जब जैसे ही बच्चा पहली बार आता है, बहुत दिनों बाद आ गया, जवान हो गया, युवक बन गया है, अब घर वालों के दिमाग में एक ही बात चलेगी, छोरा को ब्याह करो फटाफट, तो फिर क्या करेंगे उसकी शादी। तो अगला संस्कार हो गया पंद्रहवां, वो संस्कार कहलाएगा विवाह या पाणी ग्रहण। इसके ऊपर अपन डिटेल से बात करने वाले हैं, विवाह के ऊपर भी थोड़ी देर बाद, अगला ही इस, पहले संस्कार कंप्लीट कर लें, फिर विवाहों के ऊपर अपन पूरी बात करेंगे। तो अगला जो संस्कार हो गया वो संस्कार हुआ विवाह या पाणी ग्रहण संस्कार। उचित कन्या देख करके या के लड़का खुद देख करके जैसे भी करे और उसका उसकी शादी हो जाए, उसके हाथ पीले हो जाए, वो संस्कार हो गया विवाह संस्कार। और अंतिम संस्कार माना गया है अंत्येष्टि संस्कार। क्या कहलाएगा? अंत्येष्टि। यानी जब व्यक्ति की मृत्यु हो गई और मृत्यु होने के बाद में पुनर्जन्म को ध्यान में रखकर, मोक्ष को ध्यान में रख करके उसके लिए कुछ संस्कार निपटाए जाते हैं। और वो सारे के सारे संस्कार जितने भी बारहवां, तेरहवां, तीया, चौथा जो भी होता है, वो सारे के सारे अंतिम संस्कार में शामिल होते हैं, उनको अंत्येष्टि कहते हैं। और ये लास्ट का संस्कार हो गया। क्लियर है? बात समझ में बैठ गई होगी। अब बात करते हैं, अपन ने एक पॉइंट छोड़ा है, मैंने कहा विवाह। अब अपन जो अगला अग, आगे जो बात करने वाले हैं वो हम बात करेंगे विवाह के ऊपर। अब ऐसे मत सोचना कि गुरुजी ब्याह पे की बात करनी, ब्याह तो ब्याह है, ब्याह तो ब्याह है, ब्याह पे क्या की बात करनी बेटा। शादी से भी प्रश्न पूछ लिए जाते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट यहां से प्रश्न बन जाते हैं। जैसे इसको क्या क्या कहा गया, जैसे कई बार आपने देखा होगा आज भाई वो परिणय सूत्र में बंधने वाला है, तो इसको परिणय भी कहते हैं, इसको उपयम भी कहते हैं और इसको पाणी ग्रहण भी कहते हैं। हमारे धर्मशास्त्रों में विवाह की जो संख्या बताई गई है वो संख्या बताई गई है आठ। यानी कितने प्रकार के विवाह बताए गए हैं? आठ प्रकार के। जैसे अब आठों का जिक्र करेंगे अपन। पहला नंबर एक विवाह ब्रह्म विवाह। ब्रह्म विवाह, इस विवाह में क्या होता था? बच, कन्या का पिता अपनी कन्या के लिए सुयोग्य वर ढूंढकर अपनी पुत्री को सजाकर, सजाकर मतलब पूरी तरह से अलंकृत कर कर, गहने वहने अच्छे से पहना करके, वो हो गई अलंकृता पुत्री, और उसका विवाह कर देता था। सुयोग्य वर ढूंढकर अपनी अलंकृता पुत्री का विवाह करना पहला विवाह होगा और विवाह कहलाएगा ब्रह्म विवाह। अब दूसरे प्रकार के विवाह की बात करते हैं। दूसरा विवाह हो गया देव विवाह। देव विवाह, देव विवाह समझिए, मान लीजिए किसी व्यक्ति ने कोई यज्ञ करवा रहा है और यज्ञ करवाने के लिए किसी पुरोहित को बुलाया, किसी ब्राह्मण को बुलाया और उसको उसके ज्ञान से प्रभावित हो गया, उस ब्राह्मण के ज्ञान से प्रभावित हो गया और ज्ञान से प्रभावित होकर अपनी कन्या का विवाह उस ब्राह्मण से कर दिया, वो विवाह कहलाएगा देव विवाह। क्लियर? किससे करवा रहा है? यज्ञ करवाने वाले पुरोहित से। क्लियर? अब इसके किससे प्रभावित हुआ था? वो ज्ञान से प्रभावित होकर, और विवाह क्या कहलाया? देव विवाह। तीसरा विवाह का जो प्रकार है वो विवाह है आर्ष विवाह। क्या कहलाएगा? आर्ष विवाह। इसमें थोड़ी सी चेंज आ गई। बच्ची का पिता या बालिका का पिता या कन्या का पिता अपने होने वाले दामाद से एक गाय या एक बैल या एक जोड़ा गाय या एक जोड़ा बैल का लेकर के और बदले में अपनी कन्या का उससे विवाह करवा देता था, और विवाह क्या कहलाता था? आर्ष विवाह। यानी जिससे शादी करवानी है वो क्या कहलाएगा? भावी दामाद। तो भावी दामाद से एक गाय प्लस एक बैल या फिर जोड़ा लेकर के उसके बदले में अपनी पुत्री का विवाह करवाता था, वो विवाह कहलाएगा आर्ष विवाह। पहला विवाह कौन सा? ब्रह्म विवाह, आप समझ गए क्या प्रोसेस होती थी। अगला देव विवाह, यज्ञ करवाने वाले पुरोहित से। अगला आर्ष विवाह भावी दामाद से एक जोड़ी गाय या एक जोड़ी बैल या एक गाय या एक बैल लेकर के, उनका जोड़ा लेकर के, और फिर अपनी कन्या का विवाह उसके साथ करवा देता था। ये विवाह कहलाएगा आर्ष विवाह। अगला नंबर फोर, प्रजापत्य या प्रजापत विवाह। आजकल की अपनी जो शादियां होती हैं वो लगभग प्रजापत विवाह है पूरी तरह से। इसमें होता क्या है, वर पक्ष को अपने घर बुलाकर उसका स्वागत सत्कार करना, उनको भोजन करवा करके और फिर अपनी कन्या का विवाह उनके उसके दामाद के साथ, भावी दामाद के साथ करना, क्या कहलाएगा? प्रजापत विवाह। बात समझ में आ गई? चौथे प्रकार का विवाह प्रजापत विवाह, अपने घर वर पक्ष को बुलाकर स्वागत सत्कार प्लस भोजन वगैरह करके और फिर करवा के और फिर अपनी पुत्री का विवाह करना, क्या कहलाएगा? प्रजापत या प्रजापत्य विवाह। अगला हो गया गंधर्व, पांचवा, इसको कहते हैं प्रेम विवाह, लव मैरिज। आजकल कुछ प्रचलन में ज्यादा ही है, लड़का लड़की एक दूसरे को पसंद कर लेते हैं और विवाह कर लेते हैं किसी भी प्रकार से, वो विवाह कहलाएगा गंधर्व विवाह, प्रेम विवाह। छठे प्रकार का जो विवाह है उसको कहा गया है असुर विवाह। असुर विवाह क्या होता था? यानी कोई पिता है, उसकी दयनीय स्थिति है या नशा पता करता है, तो क्या करता था, वर पक्ष से कुछ धन ले लेता था और धन ले करके उसके बदले में अपनी पुत्री का विवाह करता था। यानी क्रय विक्रय के माध्यम से जो विवाह होता था, खरीदना बेचने की जो प्रोसेस जिस विवाह में चलती थी, चलती है भी, वो विवाह क्या कहलाता था? असुर विवाह। यानी क्रय विक्रय आधारित। और क्रय किस, विक्रय किसका किया जाता था, बेचा किसको जाता था? कन्या को। यानी कन्या का, कन्या का धन लेकर, कन्या के पैसे लेकर के जो विवाह किया गया वो विवाह कहलाया असुर विवाह। नंबर सात विवाह कहलाता है राक्षस विवाह।
राक्षस। अच्छा, राक्षस देखे होंगे पहले, राक्षसों के बारे में सुन देखे तो कहाँ होंगे, सुना होगा, बहुत से सीरियल्स वगैरह में देखे होंगे। उनको जो चीज़ जम जाती थी वो उसको छीन लेते थे, हड़प लेते थे। तो उसी प्रकार का विवाह क्या कहलाएगा? राक्षस विवाह। यानी कोई कन्या पसंद आ गई और उसको जबरदस्ती उठा करके, किडनैप करके, अपहरण करके जो विवाह किया जाएगा वो विवाह क्या कहलाएगा? राक्षस विवाह। यानी किसके आधारित है? अपहरण करके जो विवाह किया जाएगा वो विवाह हो गया कौन सा? राक्षस विवाह। कन्या का अपहरण करके, किडनैप करके उसको विवाह करना राक्षस विवाह। और अंतिम है आठवां पैशाच विवाह। पैशाच विवाह ये निकृष्टतम है, यानी सबसे निम्न कोटि का विवाह कौन सा? पैशाच विवाह। और ब्राह्मणों के लिए तो बिल्कुल निषिद्ध, बिल्कुल निषिद्ध माना गया है कि ब्राह्मणों को तो ये विवाह करना ही नहीं चाहिए। विवाह कौन सा है? पैशाच विवाह, निकृष्टतम विवाह माना गया है इसको। अब इसके बारे में बताऊं, होता क्या था, कोई कन्या है, वो सो रही है या नशे में है, मदमस्त है, डरी हुई है, घबराई हुई है, तो उससे जबरदस्ती संबंध स्थापित करके, यौन संबंध बना करके और फिर उससे विवाह करना क्या कहलाएगा? पैशाच विवाह कहलाएगा। क्लियर है मित्रों, बात समझ में आ गई होगी। पहला विवाह कौन सा? ब्रह्म विवाह, यानी सुयोग्य वर ढूंढ करके अपनी कन्या अलंकृता पुत्री का विवाह करना। दूसरा विवाह का प्रकार हुआ देव विवाह, यज्ञ करने वाले पुरोहित के साथ विवाह करना। तीसरा आर्ष विवाह, एक गाय और एक बैल लेकर या गाय का जोड़ा या बैल का जोड़ा लेकर के भावी दामाद से और फिर विवाह करना, कौन सा हो गया? आर्ष विवाह। अगला हुआ प्रजापत विवाह, वर्तमान में प्रचलित स्वागत सत्कार करके जो विवाह किया जाएगा, जिस प्रकार से वर्तमान के विवाह होते हैं, विवाह हो गया प्रजापत। गंधर्व विवाह यानी प्रेम विवाह, आपस में एक दूसरे को पसंद करना और शादी कर लेना। असुर विवाह कैसा? क्रय विक्रय आधारित विवाह, कन्या का धन लेकर, कन्या के मूल्य लेकर, वधु मूल्य लेकर के जो विवाह किया जाए वो विवाह असुर विवाह हो गया। राक्षस विवाह किडनैपिंग करके, किडनैप करके जो विवाह किया जाए वो असुर विवाह हो गया। और पैशाच विवाह हो गया बिल्कुल बिना मर्जी के, जबरदस्ती करके जो विवाह होगा वो पैशाच विवाह हो गया। अब इन विवाहों के बारे में थोड़ा सा बात करें। प्रारंभ के जो चार हैं इनको धर्म सम्मत माना गया है, और लास्ट के जो चार हैं बाद के, उनको धर्म सम्मत नहीं माना गया, यानी वो धर्म के अनुसार नहीं है। लेकिन एक ग्रंथ आता है और उस ग्रंथ का नाम है महाभारत। धर्म का नाम है महाभारत। महाभारत क्या कहता है? महाभारत में दो तीन जगह ऐसा आपको देखने को भी मिलेगा कि जब भीष्म पितामह जाते हैं और तीनों कन्या, तीनों उन कन्याओं का अपने वो दो क्या होगा पौत्र के लिए, पर, पौत्र या परपौत्र के लिए उन कन्याओं का अपहरण कर लाते हैं और उससे विवाह करवाते हैं। यानी ये जो अपहरण का विवाह है इसको क्षत्रियों के लिए योग, क्षत्रियों के करने योग्य बताया गया है, माना गया। यानी महाभारत क्या कहता है कि क्षत्रिय यदि राक्षस विवाह करता है, किडनैप करके विवाह करता है तो उचित है। ये बात मैं नहीं कह रहा भैया, कहीं कल ही लग जाओ, है ना, मैं महाभारत की बात कर रहा हूँ। महाभारत ने क्या कहा कि क्षत्रियों के लिए, क्षत्रिय जो हैं उनके लिए राक्षस विवाह वो कुछ हद तक उचित है, पूरी तरह से उचित नहीं है, कुछ हद तक उचित है। हालांकि ये बाद के चारों विवाहों में शामिल है और इनको धर्म, इन चार विवाहों को यानी राक्षस विवाह को भी धर्म सम्मत नहीं माना गया है। क्लियर? धन्य। अब आगे का कंसेप्ट इसी में अपन बात करते हैं। अपन सामाजिक स्थिति पढ़ रहे थे और सामाजिक स्थिति में समाज के बारे में अपन ने कुछ चीजें, कुछ पॉइंट्स पर बात की। अब आगे करते हैं। तो देखिए, उत्तर वैदिक कालीन जो समाज है, हमने देखा था ऋग्वैदिक समाज के अंदर संयुक्त परिवार प्रथा थी। हालांकि अभी भी संयुक्त परिवार प्रथा ही है, लेकिन कहीं कहीं पर एकल परिवार का उल्लेख भी मिलने लग गया था। दो तीन एग्जाम्पल्स मिलते हैं। तो अगला पॉइंट, संयुक्त के साथ साथ कैसे परिवार, एकल परिवार भी, संयुक्त के साथ साथ एकल परिवारों का अस्तित्व भी मिलने लगा। क्लियर? अगला, स्त्रियों की दशा में गिरावट। हमने बात की थी अभी थोड़ी देर पहले भी, जब हम ये पॉइंट देख रहे थे उपनयन संस्कार का, तो वहां पर अपन ने बात की थी कि स्त्रियों और शूद्रों की स्थिति इससे उपनयन का संस्कार छीन लिया गया था और शूद्रों की स्थिति में गिरावट आ गई थी, ये भी बात की थी। तो अब दोनों को संयुक्त रूप से बात कर लेते हैं। स्त्रियों व शूद्रों की स्थिति में क्या आ गई? गिरावट। कौन से काल की बात कर रहे हैं? उत्तर वैदिक काल में। स्त्रियों के लिए तो एक संहिता में लिखा गया है, और संहिता कौन सी? मैत्रायणी संहिता। मैत्रायणी संहिता में लिखा गया है कि स्त्री जुआ और सुरा के साथ जो तीन बुराइयां हैं उनमें शामिल है। तीन बुराइयां कौन कौन सी बताई गई मैत्रायणी संहिता में? स्त्री, सुरा और जुआ। तो मैत्रायणी संहिता में इनको तीन बुराइयों में शामिल माना गया स्त्रियों को। कौन कौन सी? सुरा, जुआ और स्त्री। क्लियर? तो इसका अर्थ क्या हुआ कि इस काल में स्त्रियों की दशा में बहुत ज्यादा गिरावट आ गई थी। इसके और भी एग्जाम्पल्स मिलते हैं, जैसे अंतिम जो वेद है अथर्ववेद, अंतिम जो वेद है अथर्ववेद, अथर्ववेद में पुत्री के जन्म पर दुख प्रकट किया गया है। यानी कि इसका मतलब स्त्रियों की दशा में गिरावट आ चुकी थी, पुत्रियों को अब पुत्रों के समान नहीं माना जा रहा था। अथर्ववेद में क्या लिखा कहा मैंने? पुत्री के जन्म पर क्या प्रकट किया गया? दुख प्रकट किया गया है। हालांकि एक जगह ऐसी है जिसका नाम एक ब्राह्मण ग्रंथ है, और ब्राह्मण ग्रंथ कौन सा? शतपथ ब्राह्मण। शतपथ ब्राह्मण, वहां पर ये एक बार प्रश्न बन चुका है, शतपथ ब्राह्मण में पत्नी को अर्धांगिनी भी कहा गया है। हालांकि इस बात का गिरावट से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन ये जिक्र आया तो मैं साथ के साथ बता रहा हूं आपको।
कि अर्धांगिनी, अर्ध अंगिनी, आधे अंग की स्वामिनी, अर्धांगिनी कौन से ब्राह्मण ग्रंथ में कहा गया है? शतपथ। मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि ब्राह्मण ग्रंथों में सबसे इंपॉर्टेंट जो ब्राह्मण ग्रंथ है वो शतपथ ब्राह्मण है, और इसके बारे में थोड़ा सा और भी अपन जानेंगे अगले, अगली, अगली से अगली क्लास में, जब अपन वैदिक साहित्य के बारे में एक पूरा का पूरा कंसेप्ट बात की बात करेंगे। तो शतपथ ब्राह्मण में क्या कहा गया? अर्धांगिनी। क्लियर है? स्त्रियों शूद्रों की स्थिति में बहुत ज्यादा गिरावट आ चुकी थी। कौन से काल की बात कर रहे हैं अपन? उत्तर वैदिक काल में। अगला, पहले एक पत्नी प्रथा अपन ने पढ़ी थी, लेकिन अब जो बहुपत्नी प्रथा का प्रचलन हो गया था, यानी एक व्यक्ति एक साथ कई पत्नियां रख सकता था और उसको धर्म सम्मत माना गया है। कौन से काल में? उत्तर वैदिक काल में। और इसके लिए एक संहिता है जो ये बात कहती है, और वो संहिता है कौन सी? मैत्रायणी संहिता। इनके नाम याद रखना बच्चों, मैं कुछ जो प्रूफ दे रहा हूं, जो ये प्रूफ हैं वो आजकल पूछे जाते हैं बड़े एग्जाम्स में कि किस में कहा गया है कि पत्नी, एक राजा को चार प्रकार की पत्नियां होती थी, एक राजा के चार प्रकार की पत्नियां होती थी, इसका उल्लेख कहाँ मिलता है? तो मैत्रायणी संहिता में। मैत्रायणी संहिता क्या कहती है? शासक या राजा कितने प्रकार की पत्नियां? चार प्रकार की पत्नियां रख सकता था। और वो चार प्रकार की पत्नियां कौन-कौन सी हो गई उनके ऊपर बात करते हैं। पहली होती थी महिषी, दूसरे प्रकार की पत्नी होती थी वावाता, तीसरे प्रकार की पत्नी होती थी परिव्रक्ति, और चौथे प्रकार की पत्नी होती थी पालागारी। क्लियर? यानी महिषी, महिषी कौन सी पत्नी हो गई? सबसे प्रमुख पत्नी, जिसकी सलाह भी लेता था राजा। वावाता सबसे प्रिय पत्नी, परिव्रक्त इसको मतलब जिस एक तरह से ये कैसे हैं, जिसका उपहास कर दिया गया था, जिस पत्नी को ज्यादा सम्मान नहीं मिलता था, जिसकी उपेक्षा कर दी गई थी, यानी ये पत्नी हो गई उपेक्षित पत्नी।
कौन सी पत्नी? उपेक्षित पत्नी। और पालागारी है पालागल नामक अधिकारी की पुत्री। ये पालागल अपन बात भी कर चुके हैं पहले भी, राजा का मित्र की तरह से काम करता था और उसकी जो पुत्री होती थी उसका विवाह भी राजा से होता था और वो पालागारी कहलाती थी। ये चार प्रकार की पत्नियों का उल्लेख कौन सी संहिता में? मैत्रायण। ये आम जन के लिए नहीं लिख रखा, वहां पर जिक्र आ रहा है किसके लिए? राजा के लिए। कितने प्रकार की? चार। पहली महिषी प्रमुख, वावाता सबसे प्रिय, सबसे ज्यादा प्यारी, परिव्रक्ति सबसे ज्यादा उपेक्षित पत्नी, और पालागारी कौन सी? पालागल नामक अधिकारी की पुत्री। क्या कहलाएगी? पालागारी। क्लियर? नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर आगे। इस समय भी कुछ ऐसी चीजें थी जो ऋग्वैदिक काल में थी, ऐसे कैसे थी। जैसे मैंने कहा सती प्रथा उत्तर वैदिक काल में भी नहीं है, पर्दा प्रथा उत्तर वैदिक काल में भी नहीं है, बाल विवाह तो ये भी नहीं है, फिर नियोग प्रथा ये है, दहेज यानी वहतु, हालांकि इसका प्रचलन बढ़ गया था, ये भी दिया जाता था। क्लियर? और ऋग्वेद, ऋग्वैदिक काल की तरह सगोत्र और सप्रवर यानी अपने गोत्र में अपने परिवार में जो विवाह हैं वो निषिद्ध थे। ऋग्वैदिक काल में भी निषिद्ध थे और यहां भी निषिद्ध माने गए हैं दोनों प्रकार के विवाहों को, सगोत्र और सप्रवर विवाह। तो मित्रों, आशा है कि आप उत्तर वैदिक कालीन सामाजिक स्थिति को अच्छे से समझ चुके होंगे, सोलह संस्कार भी समझ चुके होंगे, आठों प्रकार के विवाह भी समझ चुके होंगे और उस समय की स्थिति में और ऋग्वैदिक काल की स्थिति में क्या परिवर्तन हुए उनके बारे में भी आप अच्छे से समझ चुके होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को।